नागार्जुन ने पीवी सिंधु को गिफ्ट में दी 73 लाकी ये आलिशानकार सचिन तेंदूल कर भी दे चुके हैं तो हफा एक्टर नागार्जुन साउथ की फिल्मों के अलावा बलेवुड में भी काफी मशूर हैं हाल ही में वो एक खास वज़े से चर्चा में आ गए हैं दरसल नागार्जुन ने बेड में इंटन खिलारी पीवी सिंधु पीवी सिंधु को 73 लाकी कीमत वाली ब्रहन्द यू बीम व एकस पाँच एस उवी कार बीम लुएकस पाँच साव गिफ्ट की पीवी सिंधु BWF World Championship में गोल्ड जीतने माली पहली भारतिय महिला बेड में इंटन खिलारी है इसी जीत के लिए नागारजुन ने पीवी सिंधु को ये कार गिफ्ट की है यह कारेकरम हेदरबाद के अननपूर्णा स्टूडियोज में हुआ इस मौके पर पीवी सिंधु के कोच पुलेला गोपी चन प्यूल लगा पिचन भी मौजूद थे इससे पहले जब पीवी सिंधु ने उलम्पिक में सिल्वर मेडल सिल्वर मेडल जीता था तो सचिन तेंदूलकर सचिन तेंदूलकर ने इसी कमपनी की कार उन्हें गिफ्ट की थी पीवी सिंधु को कार देने पर नागारजुन ने कहा ऐसे लोगों का समान करना अपने आप में समान की बात है मैं गोपी पुलैला चंद को भी बदाई देता हूँ जिसके प्रयासों से ऐसे खिलाडी बनते हैं साथ ही मैं उनके माता पिता पीवी रमन्ना और पीवी जै को भी देश को ऐसा बेहतरीन खिलाडी देने के लिए बदाई देता हूँ वहीं पीवी सिंधु ने कहा एवर ग्रीन सुपर स्टार नागार जुनसर और गोपी अना की उपस्थिती में गिफ्ट लेना अपने आप में एक खास अनुभव है मेरे लिए इसका काफी मैत्व है ओलंपिक में गोल्ड मेडल लाने के लिए मैं हर संभव कोशिश करूंगी इसे वेंद को तेलंगाना बेड में इंटन असोसियेशन के उपाध्यक्ष वीचा मुंडेश वरनाथ ने और गेनाइज किया था